हेलो दोस्तों नमस्कार मैं गुनाम सिंग गवर्मेंट आइटे कालकाट बिठना से मिसीनिस अनुदेशक आज मैं आपको मिसीनिस वफसाय के बारे में जानकारी देने वाला हूँ आज मैं बताउगा कि मिसीनिस क्या है इसमें कौन दाखला ले सकता है दाखले के लिए ज़रूरी क्वालिक्यसन क्या है कितने साल का प्रेसिक्षन है यह वफसाय करने के बाद क्या क्या काम कर सकते हैं तो जानते हैं कि मेशीनिस के है एक ऐसा कारिगर जो हाथ के उखकरन और मेसीन तूğस का प्रयोग करके दह तू पलास्टिक या लकडी के बने पार्स को बनाता है मेशीनिस द्वारा मुक्यता दह तू के ही पार्स मनाय जाते है जैसे Bell, Supply शत या किसी भी मिशीन का कोई भी पार्ट भी भी परकार की मिशीन जैसे लेथ मिशीन, डिलिंग मिशीन, मिलिंग मिशीन, सेपर मिशीन, प्लेनर मिशीन, ग्रैंडिंग मिशीन का उप्योग करके बनाता है इन मिशिनों के अलावा आटोमेटिक मिशिनों में CNC मिशिन भी एक मिशिनिस द्वारा ही चलाई जाती है इन मिशिनों के साथ साथ उसे हाथ के उकरंड की भी अच्छी जानकारी होती है इस परकार एक मेशीनिस्ट के पास विभीन परकार के मेशीन स्टूल वैशीन की अच्छी जानकारी होती है एक मेशीनिस्ट को दूसरे वेबसाइट की तुनला में अच्छी सैलरी भी प्राप होती है इसमें दाखले के लिए जुरूरी क्वालिकेशन जिसने गणीत वह साइंस विश्या के साथ दस्वी पास की हो वह इसमें दाखला ले सकता है इस वशायक की अब दी दो साल है जिसकी एक-एक साल के बाद प्रिक्ष्या होती है आएके करने के बाद आप क्या-क्या काम कर सकते हैं नमबर एक आगे स्टडी कर सकते हैं नमबर दो नोकरी कर सकते हैं नमबर तिन अपना रोजगार कर सकते हैं नमबर एक स्टडी कर सकते हैं स्टडी में हम स्टियाई कर सकते हैं जो आईटियाई में अनुदेशक लगने के लिए एक साल का कॉर्स है दूसरा पॉल्ल टेक्निक डिप्लोमा कर सकते हैं जो दस्वी के बाद तीन साल का कोर्स है प्रतु आईटेई पास इसे दो साल में पुरा कर सकते हैं नमबर दो एक आईटेई पास कहां कहां नोकरी कर सकता है फर्स्ट आटमबाइल उद्योग जैसे मरुत्ती सुजुक्की, होंडा मोटस, हीरो होंडा आदी सेकंड पब्लिक सेक्टर जैसे हिंदुस्तान मेशीन टूल, बार्थ हैवी इलेक्टोनिक्स लिम्टेर, नेशल थर्मल पार प्लांट आदी थर्ड टेक्टर उद्योग जैसे मेंद्रा एंड मेंद्रा, इंडो फार्म, सुनालिका, मैसी, फोर्ड आदी फोर्ड जीग एंड फिक्चर बनाने वाले उद्योग, फिफ्थ स्मुद्री जाज निर्मान उद्योग थाड़े, सेल्फ इंप्लाइमेंट, लेट, डिलिंग, मिलिंग, सिंसी स्ताइवित करके रोजगार भी कर सकते हैं मैं आशा करता हूँ कि इस यह जानकारी आपको मिरिशनी वफसाय में दाखला लेने में साहिक होगी धन्यवाद